थोड़ा सा साइड हो जाइए, हम बैठ ही जाते हैं, डरिए नहीं, ठीक है? <laughs> क्या बात है। नाम क्या है आपका?
अरिहंत कश्यप।
हरियाणा में, बिहार में एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर पढ़ाई बहुत अच्छा। 2019 का जो रिजल्ट है वो बिहार का टॉप रहा है इस कोचिंग इंस्टीट्यूट। क्लैपिंग कीजिए क्योंकि ये आ, आप लोग से थोड़े से हटके हैं।
सिर्फ मैडम आप हैं इसलिए अभी खुश है सर।
ओहो क्या बात है, बैठ जाइए बैठ जाइए। कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे हैं। हाँ बढ़िया, आप लोग बढ़िया है ना?
बढ़िया।
हाँ देखिए एनर्जी पूरा हाई रखिएगा, ठीक है, अगर हमसे बात करना है तो, क्योंकि हम आप ही लोग के लिए आए हैं।
Yes ma'am.
Allen Classes में आप लोग पढ़ते हैं, बहुत नामी इंस्टीट्यूट है, आप लोग भी जानते हैं का मतलब ऐसे कोई बच्चे हैं जो बहुत दूर से यहाँ पर Patna में रहकर पढ़ते हैं? यहाँ पे कोई ऐसे बच्चे हैं कि सब Patna के हैं? आप हैं कहाँ की?
यूपी से आई हूँ।
यूपी से आई हैं इस इंस्टीट्यूट में, क्यों?
क्योंकि मैंने इसके बारे में बहुत तारीफ़ सुनी थी और मेरे मामा लोग रहते हैं तो पता किए थे तो पता चला ये बेस्ट इंस्टीट्यूट है।
बेस्ट है। क्या नाम है आपका?
Alisha.
Alisha. देखिए थोड़ा सा आप लोग अपने आवाज़ को बोल्ड रखिएगा, ठीक है, क्योंकि सपना आप लोग का बड़ा है, IIT के स्टूडेंट है, मेडिकल के स्टूडेंट है, तो लो में बात नहीं करना, ओके?
Yes ma'am. Yes ma'am.
कहाँ से आई हैं?
Bhagalpur.
Bhagalpur से। भागलपुर से Patna हॉस्टल में रहती हैं।
Yes ma'am.
और Allen Classes कैसा लगता है ये बताइए, क्योंकि हमारे बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो अपना सपना IIT यानी इंजीनियरिंग या फिर मेडिकल फील्ड में जाकर पूरा करना चाहते हैं।
Yes ma'am, बहुत अच्छा लगता है यहाँ पढ़ के।
क्या बनना है आगे चल के?
Medical doctor.
Medical डॉक करना है, Doctor बनना है।
Medical कर। Yes ma'am. Yes ma'am.
Doctor बन के क्या करिएगा ये बताइए। हाँ, सेवा करिएगा।
सेवा करना।
अच्छा, फैकल्टीज कैसे हैं हम ये जानेंगे आपसे। थोड़ा सा साइड हो जाइए, हम बैठ ही जाते हैं, डरिए नहीं, ठीक है? <laughs> फ्रैंक रहिए। नाम क्या है आपका?
Suman Kumar.
Suman Kumar. Allen classes में कब से आप पढ़ रहे हैं ये बताइए पहले।
Three months.
Three month. तो थ्री मंथ में क्या एक्सपीरियंस रहा? मैडम जी कैसा पढ़ा रही हैं, डांटती वगैरह नहीं ना है?
नहीं मैम नहीं डांटती है।
डांटती नहीं है, मतलब
मैम तो बेस्ट
मैम बस
पढ़ाती कैसा है ये हम जानेंगे, और मेरे साथ साथ हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं, जितने भी आपके जैसे स्टूडेंट हैं, वो जानना चाहते हैं।
अच्छे पढ़ाते हैं यहाँ पे।
अच्छा पढ़ाई होता है?
जी।
बेस्ट बेस्ट
हाँ बेस्ट। समझ में आता है?
बहुत अच्छा से इतना क्लासिफाइड रहता है सब्जेक्ट्स एंड टीचर्स कॉन्सेप्ट समझ आ जाता है।
हाँ अच्छा, अगर बाय the way आप लोगों को समझ में नहीं आए तो फिर आगे क्या होता है ये बताइए, क्योंकि ये भी जानेंगे ना। बहुत बार ऐसा होता है कि सारे बच्चे का दिमाग एक जैसा तो होता नहीं है, कभी ऐसा होता है कि स्किप कर जाता है, नहीं समझ पाते, तो उस सिचुएशन में क्या करते हैं?
क्लास के बाद सर डाउट क्लास एक लेते हैं उनसे फिर बाद में पूछा जाता है।
अच्छा, जो डाउट होता है वो बाद में क्लियर हो जाता है।
डिस्कस किया जाता है यस मैम.
अच्छा, आप लोग हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ते हैं ना?
Yes ma'am.
देखिए, ये बड़ी बात है Allen Classes का कि हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ाई होता है। जो बच्चे इंग्लिश को या अंग्रेजी को अच्छे से नहीं समझ पाते वो हिंदी में पढ़ते हैं और मैडम जी पढ़ाती भी हैं, क्योंकि देखिए बहुत तरह, बहुत तरह के बच्चे हैं, क्योंकि हर तरह के बच्चे एक जैसे तो नहीं होते, सब डिफरेंट होते हैं। और ख़ास बात ये भी है कि यहाँ स्कॉलरशिप की भी सुविधा है। स्कॉलरशिप उन बच्चों के लिए जो गरीब है, एक टेस्ट पास करके स्कॉलरशिप प्राप्त कर सकते हैं। हम इस कोचिंग इंस्टीट्यूट में इसलिए आए हैं क्योंकि बिहार और Patna में तमाम ऐसे बच्चे हैं जो ये सोचते हैं कि हमें IIT करना है, medical करना है, तो हम कहाँ जाएं। अच्छा, कोई ऐसा बच्चा है जिसको स्कॉलरशिप मिला है? आपको, आपको वाह, खड़े हो जाइए, पहले क्लैपिंग कीजिए, क्योंकि ये आ, आप लोग से थोड़े से हटके हैं। स्कॉलरशिप मिला है इनकी काबिलियत पे, क्लैप कीजिए ना अब। अच्छा, कैसे मिला स्कॉलरशिप? हमारे और भी जो स्टूडेंट है, अगर उनको एडमिशन करवाना होगा तो कैसे आपकी तरह स्कॉलरशिप ले सकते हैं?
हमको तो क्लास टेंथ के बोर्ड के बेसिस पे मिला था।
अच्छा, टेस्ट वगैरह भी होता है I think.
हाँ बस। हाँ टेस्ट इसको ही मिला था।
टेस्ट इनका हुआ था, आपका नहीं।
मेरा स्कॉलरशिप बेसिस पे हुआ था नंबर बेसिस यस
आपका नंबर बहुत अच्छा था, वाह क्या बात है। आपका कैसे हुआ था?
हाँ, मतलब यहाँ पे नेट पे सर्च किए थे यहाँ का स्कॉलरशिप एग्ज़ाम था उसमें हंड्रेड परसेंट आया तो पूरा फीस वो माफ़ हो गया।
माफ हो गया हंड्रेड परसेंट, तीन सौ साठ नंबर का I think है, तो कितना आया था?
हम्म, हाँ हंड्रेड परसेंट। हाँ हंड्रेड.
हंड्रेड परसेंट है।
क्या बात है। नाम क्या है आपका?
Arihant Kashyap.
Arihant.
Yes ma'am.
अभी इलेवेंथ में है आप, हंड्रेड परसेंट ले आए, यानी एक भी गलती नहीं।
यस.
देखिए ये खास बात है, Allen Classes आज का क्लासेस नहीं है, हम इसलिए यहाँ पर आए हैं ताकि बच्चों को ये जानकारी हो कि Patna में, बिहार में एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहाँ पर पढ़ाई बहुत अच्छा होता है। दूर दूर से यहाँ पे बच्चे आते हैं, यूपी से जैसे ये लड़की आई है, बच्ची आई है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि 2019 का जो रिजल्ट है वो बिहार का टॉप रहा है इस कोचिंग इंस्टीट्यूट का। ये बड़ी बात है 2019 का, और 2012 से ये संस्थान चल रहा है। आप लोग में से कोई ऐसे बच्चे हैं जो मुझसे बात करना चाहते हैं? हाँ।
मैं खुद यहाँ पे थ्री मंथ से पढ़ रही हूँ। यहाँ के सारे टीचर जो भी डाउट होता है तो अगर एक बारी नहीं समझ में आता है हम लोग दो बारी पूछते हैं। इंग्लिश में कोई प्रॉब्लम होता है नहीं समझ में आता है सर हिंदी में अच्छे से बताते हैं फिर भी नहीं आएगा तो शाम में डाउट क्लास होता है चार बजे से हम लोग डाउट क्लास करने भी आते हैं। और यहाँ की फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं।
अच्छा,
मैम मैम स्पेशली उनका बिहेवियर बहुत अच्छा है वो कभी किसी चीज़ के लिए हम लोग बहुत फ्रैंक हैं। कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो हम लोग मैम से राहुल सर से शेयर करते हैं।
क्या कहेंगी ऐसे बच्चे जो अपना सपना पूरा करने के लिए Allen Classes में आते हैं, किस तरह से आप लोग मदद करती हैं, क्योंकि आप लोग जैसे फैकल्टीज ही मदद करते हैं इन लोगों के। बिल्कुल।
तो मैम यहाँ पे मतलब जिसको भी स्कॉलरशिप वगैरह चाहिए होता है तो उसको लोग के रिजल्ट के बेसिस पे मिलता है, या फिर स्कॉलरशिप टेस्ट हुआ तो उसके बेसिस पे इन लोग को जो भी परसेंटेज आते हैं उसके हिसाब से इन लोग का फीस माफ़ हो जाता है।
हाँ। माफ़ हो जाता है, मतलब पूरा फ्री हो जाता है।
हाँ। हाँ, जिसको मैम हंड्रेड परसेंट आ गया उसका फ्री हो गया पूरा।
अच्छा।
जी, तो इस तरीके से ही होता है।
मैम क्लासेस कितने घंटे का होता है?
साढ़े चार घंटे का, मतलब हाँ, एक क्लासेस आपको डेढ़ घंटे का मिलता है।
साढ़े चार।
लाइक फिजिक्स हो गया तो वो आपको डेढ़ घंटे का हो गया, और केमिस्ट्री हो गया तो वो आपको पूरे वन एंड हाफ आवर का चलता है, पूरा डेढ़ घंटे का चलता है, इस तरीके से ही होता है।
हाँ। अच्छा। अच्छा, तो यहाँ पर जो स्टूडेंट है बहुत हॉस्टल वाले भी हैं।
सारे मैम ज़्यादातर आपको हॉस्टल वाले ही मिलेंगे।
हॉस्टल वाले ही हैं आप लोग?
हाँ हाँ, ज़्यादातर ये लोग
होता है, टेस्ट होता है, क्वेश्चंस कैसे होते हैं ये बताइए।
एमसीक्यूज एमसीक्यूज क्वेश्चन होता है, जो चैप्टर अभी क्लास में चल रहा है वो खत्म हो जाएगा, फिर उसके बेसिस पे टेस्ट होता है, चैप्टर वाइज टेस्ट होता है, टॉपिक वाइज भी क्वेश्चन रहता है उसमें।
अच्छा, तो ऐसा होता है ना कि हाँ भाई एग्जाम में इन फ्यूचर वो क्वेश्चंस काम आए।
हाँ हाँ, वो अभी स्कूल टेस्ट में भी वैसे क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन आए थे मेरे जो सर ने खुद पढ़ाए थे, फिजिक्स वाले टीचर, वो क्वेश्चन आया था।
ना क्या सपना लेकर के आए हैं यहाँ पे?
JEE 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 advance
JEE JEE
engineering करना है।
engineering करना है।
इंजीनियरिंग करना है। अच्छा, एंट्रेंस वगैरह भी होता है?
वही ma'am scholarship test जो होता है वो
Entrance yes ma'am
हाँ,
entrance.
yes ma'am entrance.
तो वो आपने अभी तक दिया है?
यस मैम एक बार दे चुके हैं, इस बार जो हुआ उसमें।
तो थ्री मंथ हुआ है, आप लोग तो ज़्यादा मंथ के बच्चे हैं नहीं। अच्छा, क्वालिटी कैसा होता है क्वेश्चंस का?
क्वेश्चंस मैम जो हम लोग का रहता है वो एकदम मेंस लेवल का भी रहता है क्वेश्चन जो हाँ जो टेस्ट वगैरह होते हैं ना जो चैप्टर वाइज।
मेंस लेवल का?
सिक्स पार्टिकल्स है। पार्टिकल के रूप में क्या है? बॉल है। एक बॉल जो है एक एक सेकेंड के इंटरवल पे गिराया जा रहा है।
सर एक सेकंड आपका लेंगे।
हाँ हाँ हाँ, बहुत अच्छे हैं।
कैसे हैं आप ये बताइए। सर आ, हम भी ठीक हैं।
आप कैसी हैं?
सर नाम पहले बताइए अपना।
ब्रजेश कुमार मेरा नाम।
तो कैसा लग रहा है आप लोग को ये बताइए पहले। क्या सुनाई नहीं दिया? बहुत अच्छा। मतलब पढ़ाई कैसा, बोरिंग होता है या इंटरेस्टिंग होता है?
बहुत इंटरेस्टिंग।
क्योंकि आज के यूथ को इंटरेस्टिंग चीज़ पसंद है। अगर पढ़ाई भी कर रहे हैं तो थोड़ा इंटरेस्ट होना चाहिए।
जी।
हाँ बोलिए।
जी, इंटरेस्टिंग होता है।
जी इंटरेस्ट। सर
देखो तो मैडम कितना अच्छी से बोल रही हैं तो
नहीं, थोड़ा सा तो बोलना पड़ेगा आप लोगों को। आप लोग तो कोई सिंपल बच्चे हैं नहीं, सपना लेकर बड़ा आए हैं, इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, तो इतना स्लो बोलेगा काम चल जाएगा?
नहीं मैम।
नहीं। ओहो, कैसे हैं आपके बच्चे सर ये बताइए।
हाँ बहुत अच्छे हैं और कंसंट्रेट भी रहते हैं।
अच्छा,
थोड़ा गप <laughs> कभी कभी करते हैं लेकिन एकदम अब हाँ ऐसे बहुत कंसंट्रेट हो गए हैं।
नहीं सर वो आज के बच्चे हैं तो थोड़ा तो सर चलेगा। अच्छा, और
और चूंकि कंसंट्रेट होने का एक मतलब रीजन है, जैसे देखिए किसी को भी अगर इंटरेस्ट आए तो नेचुरली कंसंट्रेट हो जाता है।
हम्म, तो यही चीज़ इसीलिए सर हम पूछे।
तो हम इसको ऐसा इंटरेस्ट जगा दिए हैं, बहुत सारे ट्रिक्स वगैरह बता करके कि एकदम मतलब कंसंट्रेट हो जाते हैं।
हाँ सर, अभी क्या पढ़ा रहे हैं ये बताइए।
अभी तो ऐसे प्रोजेक्टाइल के पहले हम लोग मोशन इन वर्टिकल हाँ में वन डायमेंशन पढ़ा रहे हैं।
अच्छा, मोशन। अच्छा, अ, सर आज के बच्चे, जैसा कि आपने भी कहा और मैंने भी कहा कि पढ़ाई में भी उन्हें इंटरेस्ट चाहिए, ठीक है, नहीं तो बच्चे जब बोर होंगे तो वो पढ़ नहीं पाएंगे, तो ये चीज़ ज़रूरी है सर।
हाँ यस, पढ़ नहीं पाएंगे। हाँ यस, मतलब अभी इंटरेस्ट एकदम होना चाहिए।
तो
जैसे इंटरेस्ट कब होगा, इसका मतलब सबसे बड़ा होता है कि कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए और जो फंडा है उसको उसके सामने दिखे।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सर, ये सही बोले आप।
तो ये, ये दिखे और दिखे, दिखेगा तो उसको इंटरेस्ट आएगा ही।